शेयर खरीदना और सब्जी खरीदना दोनों एक जैसा है। जितना आसान या मुश्किल मार्केट में जाके सब्जी खरीदना है, उतना ही आसान या मुश्किल शेयर खरीदना है। मैं आज ये 10-12 मिनट में आपको आसान तरीके में पूरा शेयर मार्केट बता दूंगा और मैं आपको बता रहा हूं ये उतना ही आसान है या मुश्किल है, अगर आपको मुश्किल लगता है सब्जी खरीदना तो, जितना सब्जी खरीदना है। तो सब्जी खरीदना अगर आसान है तो शेयर मार्केट आसान है, सब्जी खरीदना अगर मुश्किल है तो शेयर मार्केट से शेयर खरीदना मुश्किल है। नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर सुनील Tripathi है और मैं आपका एडुट्री के प्लेटफॉर्म पे स्वागत करता हूँ। ये प्लेटफॉर्म लर्निंग के लिए है, एजुकेशन के लिए है, कोई रिकमेंडेशन नहीं होता यहाँ। मेरी वाइफ जब सब्जी खरीदती है तो वो ये देखते हैं कि हम लोग घर में कौन सी सब्जियाँ खाते हैं। आलू, प्याज, टमाटर, बैंगन, तोरी, परवल, पालक, ये मटर, गोभी, ये सब्जियां हैं जो हम खाते हैं। कैसे? Depending upon our budget, depending upon our interest, suitability, taste, उसके हिसाब से सब्जियां हमने बना रखा है। सेम वे आपको पहले आपको अपना एक बुके बना लेना है, वो कौन से शेयर होंगे जो आप खरीदेंगे। क्या वो H U L, I T C, Bata, V I P, Page Industry, Reliance, H D F C, I C I C I, कुछ भी हो सकता है। इस तरह का आपका एक बुके होना चाहिए। जैसे मेरे बुके के, सब्जी के बुके में कटहल आता है लेकिन कद्दू नहीं आता, करेला नहीं आता, क्योंकि मेरे बच्चे वो नहीं खाते। सेम वे आपके बुके में कोई X Y Z chemical limited, X Y Z technology limited नहीं आना चाहिए। डिपेंडिंग अपॉन, या तो वो आपको महंगा लगता है, बजट में नहीं है, या वो आपको पसंद नहीं आता है, जो आपको, तो आपके शेयर की एक लिस्ट होनी चाहिए जो रेगुलरली आपको वॉच करना है, देखना है। अब मेरी सब्जियों में एक वो सब्जी है जिसको मैं खरीदता रहता हूँ, खरीदता रहता हूँ, खरीदता रहता हूँ, हर बार जाता हूँ, हर बार खरीदता हूँ। वो क्या है? आलू, प्याज, टमाटर, धनिया, लहसुन, अदरक, ये हर बार आता है। सेम वे जब आप शेयर खरीदने जाते हैं तो कुछ शेयर ऐसे होते हैं जो आप खरीदते रहिए। क्या हो सकते हैं? बैंक निफ्टी हो सकता है, निफ्टी हो सकता है, H D F C bank हो सकता है, एस बी आई हो सकता है, कुछ भी आपने चार पाँच छः चीज़ें लगाई कि इसमें मुझे हर महीने इन्वेस्ट करना है, किसी भी रेट में चल रहा है, मैं इन्वेस्ट किए जा रहा हूँ, किए जा रहा हूँ, किए जा रहा हूँ, किए जा रहा हूँ। दस बारह पंद्रह साल बाद देखेंगे।
अब उसके बाद कुछ सब्जियां ऐसी होती हैं जो समय के हिसाब से हम खरीदते हैं। जैसे आजकल सर्दियों में मटर बहुत अच्छी आ रही है, सस्ती आ रही है, हम मटर खरीदते हैं। पालक अच्छे आ रहे हैं, सस्ते आ रहे हैं, गोभी आ रहा है, मूली आ रहा है, शलजम आ रहा है, हम ये चीज़ें खरीदते हैं। अभी एक दो महीने के बाद पालक, गोभी, मटर थोड़े महंगे हो जाएंगे, तोरी, घिया वो थोड़े सस्ते हो जाएंगे, कुंदरू, परवल हम वो ख़रीदना शुरू कर देंगे। हम, मैं ये नहीं कह रहा कि गोभी पालक महंगे हैं, ख़राब हो गए, बस महंगे हैं इसलिए हम नहीं खरीदते, हमारे बजट में नहीं आते। फिर थोड़े दिन के बाद फिर किसी और का मौसम आता है, हम वो सब्जियां खरीदने लगते हैं। तो कुछ सब्जियां जो हैं कॉमन है, हर बार खरीदते हैं। कुछ सब्जियां हम समय के हिसाब से हमें जो हमारे बजट में फूट करता है हम उसको खरीदते हैं। सेम आपको करना है, जो आपने 10 12 15 शेयर आइडेंटिफाई कर लिया है, 2 4 5 शेयर ऐसे होंगे जो आप हर मौसम में खरीदे जा रहे हैं, आपको ये पता है जिनको मुझे एकुमुलेट करना है। 2 4 5 ऐसे शेयर हैं जनरली वो साइक्लिकल नेचर के ऐसे होते हैं कि समय हर 6 महीने बाद, एक साल बाद कभी ये सस्ते होते हैं, कभी वो सस्ते। मैं आपको एग्जाम्पल बताता हूँ। कुछ दिन पहले Hero MotoCorp, H D F C A M C, Bajaj auto, Reliance ये सस्ते थे। आज H D F C bank, Kotak Mahindra bank, Asian paint ये सस्ता है। फिर 2 3 4 महीने बाद, 6 महीने बाद हो सकता है रिवर्स हो जाए, हो सकता है कोई और सस्ती हो जाए। तो वही सब्जी, जो सब्जी सस्ती आने लगती है हम वो खरीदना शुरू कर देते हैं, वो खाना शुरू कर देते हैं। मेरी वाइफ जितना दिमाग सब्जी लगाने में लगाती हैं, सब्जी खरीदने में, उतना ही दिमाग मैं शेयर खरीदने में लगाता हूँ। इससे ज़्यादा दिमाग जब आप लगाना शुरू करते हैं तो सारी दिक्कतें हो जाती हैं। आपको पता है मेरे घर में आरो काडो क्या होता है वो नहीं आता, मेरे बजट में नहीं आता, मुझे उसका टेस्ट समझ में नहीं आता, मेरे घर में गन्ना खरीद के नहीं आता, कोई खाने वाला नहीं है उसको। इसका मतलब नहीं कि आरो काडो जो है या गन्ना जो है वो ख़राब या अच्छी चीज़, मुझे नहीं पता, मुझे समझ में नहीं आता, मुझे समझ में नहीं आता। मैं सब्जी की दुकान में जाता हूँ, वो आजकल कुछ नारंगी कलर की गोभी, बंद गोभी समथिंग लाइक that, कुछ ऐसे वो 4 तरह के शिमला मिर्च, लाल पीले हरे नीले, नहीं समझ में आना। वो मुझे तो हरा वाला एक शिमला मिर्च समझ में आता है जी, जब वो मेरे बजट में आता है तो ले आता हूँ। मैं ये नहीं कह रहा कि वो लाल वाला शिमला मिर्च ख़राब है और पीले वाला शिमला मिर्च ख़राब है, मेरे बजट में क्या आता है तो और किस समय आता है ये भी ध्यान रखना। हर बार हरा वाला शिमला मिर्च नहीं लेता, एक टाइम होता है जब हरा वाला शिमला मिर्च सस्ता होता है मैं उसको लेता हूँ। एक टाइम होता है जब हरा वाला शिमला मिर्च महंगा होता है, उस समय गोभी सस्ती होती है, पालक सस्ता होता है, जो होता है लेते रहते हैं।
बेचते कब हैं, क्या है, वो अलग बात है। लेने के बारे में सीखें। इससे ज़्यादा दिमाग लेने पे ना लगाएं। अगर आप इससे ज़्यादा दिमाग लेने पे लगा देते हैं तो आप गलत करते हैं। दिक्कत क्या है, हमारी सब्जी के लिस्ट ही तैयार नहीं है, तो हम मंडी में जाते हैं, परेशान होते हैं, ये ले लूँ, वो ले लूँ, वो ले लूँ। आपको पता होना चाहिए आपके घर में क्या होता है। कभी देखना, मम्मी जब सब्जी लेने जाती हैं तो सब्जी दे देती है, पापा जब सब्जी लेने जाते हैं, ये ले लूँ क्या, अगर वो रोज़ नहीं ले रहे होते हैं तो ये लूँ क्या, ये ना लूँ क्या, ये आधा किलो लूँ क्या, एक किलो लूँ क्या, चार बार फ़ोन करते हैं। इसीलिए आपके लिस्ट पता होना चाहिए, आपके किचन में क्या चीज़ें यूज होती हैं, कौन आपके बच्चे खाते हैं, हस्बैंड खाते हैं, पापा जी खाते हैं, दादाजी खाते हैं, वही सब्जियां आपको खरीदनी है। सेम में वही शेयर आपको खरीदने हैं जो आपको समझ में आते हैं। अगर मैंने एक वो पीला वाला शिमला मिर्च नहीं खरीदा, इसका मतलब ये नहीं कि शिमला मिर्च वो ख़राब है और क्या मैं उसको खरीदा, यार इसको मैं हरे वाले को खाऊंगा तो मुझे कम प्रोटीन मिलेगा, पीले वाले को खाऊंगा तो ज़्यादा मिल जाएगा, कहीं ये प्रोटीन मुझसे छूट ना जाए, इतना तो नहीं सोचते ना। तो शेयर खरीदते समय सब क्यों सोच रहे हो, ये खरीदूंगा नहीं, ये खरीद लूँ, ये भाग जाएगा, ये आपको क्या सूट करता है। अपनी सब्जी खुद चूज करें, अपना शेयर खुद चूज करें, उस पे विश्वास रखें, उसको यूज करते रहें, करते रहें, करते रहें, खुश रहेंगे। आलू, प्याज, टमाटर रोज खरीदना है। मीन्स निफ्टी, बैंक निफ्टी के ईटीएफ हो सकते हैं, कुछ म्यूचुअल फंड हो सकता है, कुछ गोल्ड बॉन्ड हो सकता है, रोज खरीदना है, मतलब जब भी पैसे हो खरीदते रहना है। तोरी, पालक, भिंडी, गोभी, गाजर, मूली, जैसा समय आए कब कौन से खरीदना है। Same way Reliance, Bata, Tata, VIP, HDFC, जब समय जैसा आए खरीदते हैं। समय मतलब जब वो अपने एवरेज के नीचे मिलना शुरू हो, थोड़ा सस्ता मिलना शुरू हो, खरीद लेना है। इससे आसान शेयर मार्केट कोई नहीं बता सकता आपको। और इससे ज़्यादा अगर इसको कोई कॉम्प्लिकेट करता है तो वो वही इंसान है जिसने शेयर मार्केट में कभी पैसा नहीं बनाया। शेयर मार्केट में पैसा बनाना है तो अपने इन्वेस्टिंग की जर्नी को सिंप्लीफाइड कीजिए। जितना सिंपल रखेंगे उतना खुश रखेंगे। लोग उसको कॉम्प्लिकेट बनाते हैं ताकि आप उनके कोर्सेज करें, स्ट्रेटजीज बताएंगे आपको, दस बीस पचास हज़ार कमाने के लिए ठीक है, बड़ा पैसा बनाने के लिए, कुछ अपने लाइफ में चेंज लाने के लिए सिंपल इन्वेस्टिंग जर्नी ही चलती है। ये आपको समझना है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करेंगे, दोस्तों के साथ शेयर करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। बहुत सारे लोग अभी मेरे पास व्यूज़ में दिखते हैं, इतने व्यूज आ गए लेकिन सब्सक्राइब नहीं कर रहे आप लोग। सब्सक्राइब करिए और मुझे बताइए कि आपको कैसा लगा वीडियो, कमेंट में लिखिए। कमी है तो भी लिखिए, मैं उसको अगली वीडियो में इम्प्रूव करूँगा। और फिर मैं इसके आगे कंटिन्यूटी जो शेयर खरीद लिया है उसको कब बेचें, कैसे बेचें, उस पर भी जाऊँगा। वो भी इतना ही सिंपल है। एडुपेट्रो के प्लेटफॉर्म पे आपका एक बार फिर से स्वागत है। धन्यवाद। इस परिवार को बढ़ाने में मेरी मदद करें।